हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और Mi11x redmi k40 या फिर poco f3 के लिए चाइना के अंदर Xiaomi ने MIUI 13 stable android 12 का अपडेट पुश कर दिया है और मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है एज ए रिकवरी रोम और TWRP के थ्रू आप इसको डेफिनेटली इंस्टॉल कर सकते हो। सभी चीज़ें आपको यहाँ पे जो है वर्किंग मिल जाती हैं। बट Mi 11X के अंदर काफ़ी सारी चीज़ों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। मैंने सोचा था कि यहाँ पर जो MIUI 13 का Stable Update आएगा ना, उसके अंदर जो फीचर्स है ना, जैसे डिस्प्ले वाले और रिफ्रेश रेट वाले, वो वापस आ जाएंगे। बट अनफॉर्चुनेटली वो चीज़ आपको नहीं मिलती। आपको मेरा जो है एक इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो डाली थी कि आप इनको कैसे जो है वापस ला सकते हो फीचर्स को MIUI 13 या फिर android 12 के ऊपर। तो वो वीडियो आप फॉलो करना अगर आपको फुली वर्किंग फीचर्स चाहिए Mi 11X के ऊपर। सो मैंने यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी चीज़ें इनेबल कर रखी हैं। तो मैं बताता हूँ आपको क्या फीचर्स मिलते हैं, कैसे डिफरेंसेस हैं और कैसी गेमिंग परफॉर्मेंस और कैसी स्मूथनेस आपको इस अपडेट के अंदर मिलती है, जो कि आपको Stable Update मिलेगा। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं, आप सब्सक्राइब करो, मैं आपको लेके चलता हूँ इसके माई डिवाइस पेज के ऊपर। तो ये है माई डिवाइस, यहाँ पे कलरफुल लोगो यूज किया है इस बार, आप देख सकते हो। I think stable updates के अंदर आपको कलरफुल लोगो मिलेगा एंड जो बीटा अपडेट्स आएंगे चाइना वाले, उनके अंदर जो है आपको ब्लू टोन वाला जो है लोगो देखने को मिलेगा। व्हाट्स न्यू के अंदर आप यहाँ पे कुछ भी चेक नहीं कर सकते क्योंकि एक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है बीटा टेस्टर्स के लिए अपडेट। तो ये आने वाले दिनों के अंदर जो है फुली रोल आउट हो जाएगा। जो भी इसके अंदर बग्स आएंगे ना, जो बीटा टेस्टर्स फाइंड करेंगे, उसके बाद उनको फिक्स करके इसको जो है पब्लिकली रोल आउट कर दिया जाएगा चाइना के अंदर। उसके बाद ग्लोबली आएगा, then India के अंदर भी आपको ये जल्दी मिल जाएगा। ऑल स्पेक्स के अंदर चलते हैं तो मैंने जैसा बताया यहाँ पर आपको जो सीपीयू क्लॉक स्पीड है वो 2.75 गीगाहर्ट्ज तक देखने को मिलेगी मैक्सिमम, और काफी सारे फीचर्स के साथ आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा और Mi 11X के ऊपर। तो उन सब चीज़ों को आप उस गाइड के थ्रू फिक्स कर सकते हो जिसके अंदर आपको रूट चाहिए रहेगा। एंड android 12 का सपोर्ट है और सिक्योरिटी पैच लेवल आपका दिसंबर 2021 से अपडेटेड है। MIUI version है 13.0.2 स्टेबल बिल्ड और पर्फ का कर्नल आपको बाय डिफॉल्ट इस रोम के अंदर या फिर इस अपडेट के अंदर मिल। बात करेंगे वन बाय वन सभी फीचर्स की। मैं जल्दी से जो आपको मेन फीचर्स हैं वही बताऊंगा। सबसे पहले कोई कंट्रोल सेंटर आपको अपडेटेड नहीं मिलता। जो कल अपडेट आया था ना MIUI system plugin का, उसको मैंने इंस्टॉल किया है। अगर आप इंटरेस्टेड हो ये वाला iOS के एनिमेशंस वाला कंट्रोल सेंटर इंस्टॉल करने के लिए तो आप उस वीडियो को जरूर से चेकआउट कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट आपको ये वाला नहीं मिलता, मैंने आपको पहले ही बता दिया। उसके बाद यहाँ पे जो है MIUI 13 का फॉन्ट आपको मिलेगा। वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर लाइब्रेरी है, सुपर लाइव वॉलपेपर के अंदर कोई नया वॉलपेपर आपको नहीं मिलता। स्नोई पीक्स वाला एक आपको इंस्टॉल्ड मिलता है, बाकी आपको यहाँ से डाउनलोड करने पड़ेंगे। देन आपको वही जो है कैटेगरीज मिल जाती है जो कि मैंने MIUI के बीटा अपडेट के अंदर आपको बताई थी MIUI का जो बीटा अपडेट आया था तो उसके चेंजेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपका वर्किंग है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। डिस्प्ले के अंदर स्पेशली Mi11x यूजर्स को प्रॉब्लम आएगी, आपको रिफ्रेश रेट 60 के ऊपर मिलेगा एंड आप इसको चेंज भी नहीं कर सकते। काफ़ी सारे जो फीचर्स हैं ना वो आपको मिसिंग मिलेंगे, तो मैंने फिर से आपको बता दिया वो गाइड आपको फॉलो करना ही पड़ेगा। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर भी कोई चेंजेस आपको नहीं मिलता। नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर के अंदर भी सेम कंट्रोल सेंटर है, ओल्ड वाला मिलता है जिसको आप अपडेट कर सकते हो। स्टेटस बार के अंदर भी कोई चेंज नहीं मिलता। होम स्क्रीन के अंदर जो लेआउट है वो MIUI 12.5 से ही अपडेटेड मिलता है। यहाँ पर MIUI 13 का जो बीटा अल्फा लॉन्चर था ना, जो जिसके अंदर था डोंट शो टेक्स्ट वाला ऑप्शन, वो आपको यहाँ पे नहीं मिलता, जिसके कारण आपके जो टेक्स्ट है वो रिमूव हो जाते हैं एंड जो आइकन्स है वो मी पैड 5 के तरीके से आपको देखने को मिलते हैं और वो अभी यहाँ पे ऐड नहीं किया गया। आने वाले स्टेबल अपडेट्स के अंदर आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कोई शो सजेशन का ऑप्शन आपको नहीं मिलता, जो कि यहाँ पे कंप्लीटली रिमूव हो चुका है। होम स्क्रीन लेआउट आपको फाइव क्रॉस सिक्स तक मैक्सिमम मिलता है। एक चीज़ और आप ध्यान देना, जब आप यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टाइम तक यहाँ पे स्क्रोलिंग वगैरह कर लेते हो और बैक जाते हो ना, आपकी जो सेटिंग्स है वो रीस्टार्ट होती हैं एंड ये बग यहाँ पर भी प्रेजेंट है, जो कि मैंने बीटा अपडेट के अंदर भी नोटिस किया था। और फिंगरप्रिंट के अंदर आपको यहाँ पे जो है ये वाला जो प्राइवेसी वाला ऑप्शन होता है ना, यहाँ पे फेस अनलॉक आपको मिसिंग मिलेगा Mi11x के ऊपर, बट वो गाइड फॉलो करते ही आपको जो सभी चीज़ें वर्किंग मिल जाएंगी। सिक्योरिटी के अंदर वही सब चीज़ें हैं, उसके बाद प्राइवेसी प्रोटेक्शन है, बैटरी के अंदर वही सब चीज़ें, ultra battery saver, performance mode की प्रोफाइल्स, उसके बाद ऑप्टिमाइज्ड चार्जिंग। देन यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको मिसिंग आई थिंक मिल जाती है जो कि मैंने यहाँ पे नोटिस की हैं। वो है यहाँ पर बैटरी की हेल्थ, वो अभी यहाँ पे ऐड नहीं की गई, बट बीटा अपडेट के अंदर वो चीज़ आपको मिल जाती है। देन ऐप्स का सेक्शन है, यहाँ पे सिक्योर मोड है, उसके बाद एडिशनल सेटिंग्स हैं एंड यहाँ पर मेमोरी एक्सटेंशन का फीचर आपको मिल जाता है। उसके बाद कुछ चाइनीज़ प्राइवेसी के रिलेटेड आपको चीज़ें मिलती हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ चाइनीज़ यूजर्स के ही काम आती हैं, जो कि है मी ए आई। उसके बाद आपको मिलता है wallet and payments, screen time का भी ऑप्शन आपको ये वाला देखने को मिलता है। स्पेशल फीचर्स के अंदर स्लाइड बार या फिर साइड बार आपको मिल जाता है जिसको आप यूज़ कर सकते हो। एंड यहाँ पर बाहर आपको देखने को मिलता है smart tool box, tab plus मिल जाता है, फ्लोटिंग विंडो है, सेकंड स्पेस, किड स्पेस आपको मिलता है। और MIUI लैब के अंदर है, फ्लैश कार्ड्स है, प्राइवेसी प्रोटेक्शन लैब है, लाइट मोड है। प्राइवेसी प्रोटेक्शन लैब के अंदर आपको अप्रॉक्सीमेट लोकेशन मिल जाता है जो कि android 12 का फीचर है। सो ये सब चीज़ें आपको कुछ इस तरीके से मिल जाती हैं। एंड आप अभी भी नोटिस कर सकते हो जो सेटिंग्स है वो एक बार रीस्टार्ट हो चुकी है जब मैंने यहाँ पे बैक इसको किया। बात करेंगे इसके स्मूथनेस के। सबसे पहले ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग स्पीड आप देख लो 120 हर्ट्ज के ऊपर कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली, काफ़ी स्मूथ यूआई आपको मिल जाती है। एंड लिटरली यहाँ पर जो ऑप्टिमाइजेशन है ना वो तो आपको डेफिनेटली मिल जाती है android 12 की वजह से भी, क्योंकि android 12 काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव्ड है android 11 से in terms of smoothness, animations, वो सभी चीज़ें आपको काफ़ी तगड़ी मिलती है android 12 के ऊपर।
ना कि इनको यहाँ पे Xiaomi ने यहाँ पे अच्छे से ऑप्टिमाइज किया है। सो, वैसे यहाँ पे थोड़ा रोल हो सकता है Xiaomi का भी, बट यहाँ पे जो मेन चीज़ें है ना वो android 12 की आपको मिलती है। बट android 12 के आपको नाम के ही फीचर्स आपको MIUI 13 के अंदर मिलेंगे। सो जो रैम मैनेजमेंट है, जो आपको यहाँ पे स्मूथनेस मिलती है वो काफ़ी अच्छी है, बट जो रैम मैनेजमेंट है वो थोड़ा सा डिसेंट टाइप बोलना चाहूँगा, उतना तगड़ा भी आपको नहीं मिलता, बट जो स्मूथनेस है ना वो काफ़ी अच्छी है। एंड रैम मैनेजमेंट को अभी भी इंप्रूव होने की काफ़ी ज़रूरत है, जो कि आप क्लियरली यहाँ पे नोटिस कर सकते हो। कुछ ऐप्स यहाँ पे जो है रैंडमली रीस्टार्ट हुए थे, कैमरा यहाँ पे क्रैश नहीं करता, बट आपको वो गाइड फॉलो करना होगा, अदरवाइज आप यहाँ पे कैमरा यूज़ नहीं कर सकते नॉर्मल फोटो मोड के अंदर। Videos 4K 30 FPS and additional setting के अंदर प्रिजर्व सेटिंग्स आपको मिल जाती है, एंटी बेंडिंग मोड है एंड यहाँ पर ऑटो स्टार्ट का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है, जिसको आप यूज़ कर सकते हो। बाकी पोर्ट्रेट 48 मेगापिक्सल वाले या फिर इधर जो भी ऑप्शंस आपको मिलते थे वो सभी यहाँ पर प्रेजेंट है। एंड जी कैम की बात करें, जी कैम आप यूज़ कर सकते हो, कोई ऐसे प्रॉब्लम नहीं आने वाली। 4K 60 FPS तक भी वीडियोज़ रिकॉर्ड कर सकते हो, डेवलपर ऑप्शंस के अंदर जाके इनेबल करना होगा तो वो भी आपका यहाँ पे वर्किंग रहने वाला है, इसके अंदर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारे पास है नया विजेट स्टोर, यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपको नया विजेट स्टोर मिलता है, चाइना रोम के अंदर ही आपको मिलेगा, ग्लोबल के अंदर या फिर इंडियन रोम के अंदर या फिर इंडियन जब भी अपडेट आएगा उसके अंदर ये चीज़ आपको नहीं मिलेगी। ये भी काफ़ी स्मूथली वर्क कर रहा है और इधर ऐप वॉल्ट भी चेंज हो चुका है, जो कि कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है। तो बेसिकली आपको एक iOS की सस्ती कॉपी यहाँ पे मिल जाती है, जो कि आप चेक कर सकते हो। इधर भी आपको मिल जाता है, देन ये वाला विजेट स्टोर भी मिल जाता है, जो कि अभी ऑप्टिमाइज करना ज़रूरी है। वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है अभी भी। उतना स्टेबल या फिर उतना स्मूथ एक्सपीरियंस आपको नहीं मिलता इतने तगड़े आ, जो है आप बोल सकते हो फ्लैगशिप डिवाइस के ऊपर। तो ये चीज़ें Xiaomi को इम्प्रूव करनी पड़ेंगी आने वाले अपडेट्स के अंदर एंड होप्स हो कि सभी चीज़ें फिक्स हो जाएं, बट चाइना के अंदर हो जाती हैं, इंडियन डिवाइसेस के लिए यहाँ पे कुछ भी आपको देखने को नहीं। आप इंटरेस्टेड हो इसको फ्लैश करने के लिए Mi 11X Poco F3 के अंदर, तो आपका जो डिवाइस है वो बाय डिफॉल्ट नॉट सर्टिफाइड रहेगा। अगर आपको गूगल प्ले स्टोर इंस्टॉल करना नहीं आता तो इसके रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो डाली है कि इसके अंदर आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, इसको रूट कैसे कर सकते हो। उस वीडियो का लिंक आई बटन के अंदर प्रेजेंट है, जाके चेकआउट कर सकते हो। उसके बाद बात करेंगे DRM इन्फो की, तो यहाँ पे आपको वाइडवाइन L1 बाय डिफॉल्ट मिल जाता है और ये आपको चार्जिंग स्पीड मिलती है जो कि सुपर फास्ट है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली चार्जिंग के अंदर भी। उसके बाद आते हैं सीपीयू थ्रॉटलिंग के ऊपर, तो इसके अंदर भी गेम टर्बो के अंदर परफॉर्मेंस मोड के ऊपर प्रोफाइल्स को सेट करना पड़ा, क्योंकि अगर आप नहीं करोगे तो यहाँ पर आपको 2.74 गीगाहर्ट्ज़ तक मैक्सिमम सीपीयू क्लॉक मिलेगी, जो कि आपके एक्चुअल परफॉर्मेंस नहीं शो कर सकता। एंड ये चीज़ आप देख सकते हो, यहाँ पे 10 मिनट तक मैंने रन किया है इस सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ को, 95% तक आपका सीपीयू थ्रॉटल करता है, मैक्सिमम है टू लाख थर्टी एट थाउजेंड के आसपास और एवरेज है two lakh thirty one thousand के आसपास। एंड उसके बाद आ जाते हैं गीक बेंच 5 के ऊपर। सो सेम चीज़ यहाँ पर भी गेम टर्बो के अंदर मैंने इसको ऐड किया है एंड आप जो है स्कोर्स चेक कर सकते हो, 963 single core and multi core score है 3089 का। रही बात गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो साथ में 90 एफपीएस का सपोर्ट आपको यहाँ पर जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर भी देखने को मिलता है, जिसको मैंने इनेबल कर रखा है। एंड 24 एमबीपीएस के ऊपर मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था, तो एक तो थोड़ी ज़्यादा ठंड है तो मैं अच्छे से यहाँ पर खेल नहीं पाया, बट जितना भी मैंने खेला वो एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। अगर आप एक हार्डकोर गेमर हो ना, ये रोम आपको काफ़ी तगड़ी गेमिंग करवा देगी। 90 एफपीएस यहाँ पे MIUI के अंदर एक्स्ट्रा फ्रेम्स ऐड हो जाते हैं, ये चीज़ मैंने नोटिस की है। I think इसका जो डिस्प्ले है ना उसके अंदर आपको 90, अ, जो है हर्ट्स का या फिर रिफ्रेश रेट नहीं मिलता, जो कि कैलिब्रेटेड आपको नहीं मिलता Xiaomi की ओर से। सो उसकी वजह से I think आपको जो है BGMI के अंदर जो है 90 एफपीएस ऑप्शन नहीं मिलता, बट 90 एफपीएस आपको बाय डिफॉल्ट गेमिंग के अंदर मिलता है। ये चीज़ आप चेक कर सकते हो। मैंने कोई 90 एफपीएस यहाँ पे इनेबल नहीं कर रखा, बट बाय डिफॉल्ट यहाँ पे 90 100 के आसपास एफपीएस मेरे को मिल रहे थे। सो जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी कमाल का है। अगर आप एक हैवी रशर हो ना या फिर काफ़ी ज़्यादा रश करते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, कोई यहाँ पर जो है आपको लैग इशू वगैरह नहीं आएगा। टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा था एंड स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में भी काफ़ी तगड़ी आपको परफॉर्मेंस मिल जाती है। और MIUI 12.5 से भी उतना बड़ा अपग्रेड आपको गेमिंग के अंदर नहीं मिलेगा जितना आप सोच रहे हो। सो अच्छी है परफॉर्मेंस, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली इस डिवाइस के ऊपर। आप सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।